नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel mister SP point में। साथियों, आज हम आपको मिस्र का आर्थिक जीवन बताएंगे। दोस्तों, हम आपको मिस्र सभ्यता पढ़ा रहे हैं, जिसका यह तीसरा वीडियो है। इसके पहले हमने इसका दो पार्ट वीडियो अपलोड कर चुका है, जिसको आप लोग हमारे YouTube चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। यदि वहां पर आप नहीं देख पाते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में उन दोनों वीडियो की लिंक पड़ी है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। हम मिस्र को पूरे पांच भागों में पहले ही बता चुके हैं कि आपको पढ़ाएंगे और ज़्यादा लंबा लंबा वीडियो नहीं करके, इसलिए हम मिस्र का जो राजनैतिक जीवन है और मिस्र का जो सामाजिक जीवन था और मिस्र के बारे में बहुत सारी प्रमुख तथ्य जो कई इतिहासकारों ने कहा है, उसको हमने इसके पहले वीडियो में पढ़ा चुके हैं। तो साथियों, आज हम आप लोगों को BA 2ndyear वालों के लिए मिस्र सभ्यता पढ़ा रहे हैं, जिसका तीसरा वीडियो आर्थिक जीवन पर है। मिस्र का आर्थिक जीवन, मिस्र का आर्थिक जीवन कैसे था साथियों, उसी पर हम लोग बात करेंगे आज। तो चलिए अब हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। मिस्र का आर्थिक जीवन, मिस्र की अर्थव्यवस्था यद्यप कृषि पर आधारित थी, अर्थात मिस्र की अर्थव्यवस्था किस पर आधारित थी, आपने आपको हमने उसके सामाजिक जीवन पर बता दिया कि वहाँ के लोग कृषि कैसे करते थे, कृषि के ऊपर भी हमने बात किया था। तो मिस्र के जो लोग होते थे ये कृषि पर आधारित थे और मिस्री लोग अर्थात मिस्री लोगों के अथक प्रयास से उद्योग धंधों एवं व्यापार में भी अपने चरम पर क्या था, अपने चरम तक विकसित दिखाई पड़ता है। साथियों, वे लोग मिस्री लोग, मिस्र के लोग रहने वाले लोग, जैसे मिस्री लोग का यही तात्पर्य है, जैसे भारतीय लोग वैसे मिस्री लोग, मिस्री लोग के अथक प्रयासों के बाद उनका उद्योग एवं व्यापार अपने चरम पर दिखाई पड़ता है। मिस्र में नील नदी, मिस्र में नील नदी आने वाली बाढ़, जो नील नदी से आती थी बाढ़, हम आपने बताया था, आपको दूसरे ही वीडियो में, पहले वीडियो में बताया था, नील नदी में जो बहुत भयंकर बाढ़ आती थी, जो हमारा नवंबर तक का रहता था, नवंबर के पहले हफ्ता तक, पहले सप्ताह तक बहुत भयंकर तरीके से बाढ़ रहती थी। उसके बाद क्या होता था, उपजाऊ मिट्टी, खेती का समुचित विकास हुआ। मतलब जब वो नील नदी का जब जब बाढ़ आता था तो बाढ़ से किनारों साइड पे काली मिट्टी आ जाती थी, जिसकी वजह से वहाँ पर बहुत ही अच्छे से खेती होती थी। और समा मतलब बाढ़ की समाप्ति के साथ जो ज़मीन होती थी वह दलदल हो जाती थी, और दलदल ज़मीन पर ये लोग क्या करते थे, मिस्रवासियों, मिस्रवासी दलदल दलदल ज़मीन पर बीज बो देते थे। साथियों, क्या बीज बो देते थे और उन पर बकरियों और सूअरों को दौड़ाकर मिट्टी चढ़ा देते हैं। आप लोग समझ सकते हैं, कहीं पर बकरी और सुअर अगर बहुत तेज़ी में दौड़ा दें बहुत ज़्यादा संख्या में, तो क्या होगा, वहाँ बहुत सारी मिट्टियाँ अपने आप खुदा जाएंगी, खुदी जाएंगी। तो वैसे ही ये लोग गीले मिट्टियों में जब दलदल टाइप सा होता था तभी ये लोग वहाँ पर बीज बो देते थे, और जब सुअर और बकरियों को उस पर दौड़ाते थे तो इनका वो पूरे बीज क्या होते थे, उस पर मिट्टी चढ़ जाता था और जब मिट्टी चढ़ जाता था जिससे बीज को अंकुरित होकर विकसित होते थे। साथियों देख रहे हैं किस तरीके से ये लोग वहाँ पर खेती करते थे। और कटाई के लिए किसान को पुनः क्या करना होता था, वे लोग पुनः खेत में जाते थे, पुनः जाते थे और खेत छोटे होते थे बहुत, और सिंचाई के लिए सडूफ का इस्तेमाल किया करते थे। सडूफ आपको हमने पहले बता दिया, सडूफ के सहारे मिस्रवासियों किस तरीके से पानी को खेतों में सिंचाई करते थे और उपयोग के लिए लाते थे। तो देखिए सडूफ का इस्तेमाल करने के बाद वे लोग क्या करते थे, पाई जाने वाली जो मतलब सडूफ के पाई जाने वाली फसलों और गेहूं और जौ, मटर, तिलहन, असली सॉरी अलसी आदि क्या करते थे, मिस्रवासी खजूर और अंगूर की भी खेती करते थे। वे लोग इन सब खेत इन सब जो जो भी फसल उपजाते थे ये सभी फसलों को ले जाकर के नील नदी के सहारे दूसरे देशों में व्यापार करते थे। और व्यापार करने के बाद साथियों ये लोग अन्य वस्तुएं खरीदते थे। अभी इसको हमने पहले ही वीडियो में बताया, आगे फिर बताएंगे आपको। अब देखिए ये मिस्रवासी खजूर अंगूर की खेती करते थे और कृषक को शासन को द्वारा निर्धारित 10 से 20 परसेंट कर के रूप में उत्पादन का देना पड़ता था। कहने का मतलब जो कृषक होता था, जो खेतिहर होता था, जो खेती करता था किसान, उसको अपने कुल फसल के कुल उपजाऊ का कितना परसेंट देना पड़ता था, 10 से 20 परसेंट देना पड़ता था अपने पूरा उत्पादन का, क्योंकि भूमि पर आधारित शासक का होता था। किस पर भूमि अधिकार होता था, क्योंकि भूमि पर अधिकार शासक का होता था, अर्थात फराओं का, राजा का। कभी-कभी शासन की ओर से भूमि पैमाइश कराई जाती थी और सिंचाई की व्यवस्था भी कराई जाती थी। देखिए साथियों किस तरीके से सरकार अर्थात राजा या फराओं कह सकते हैं वहाँ की भाषाओं में उस समय के, तो वे लोग भी किसानों की मदद किया करते थे। कभी-कभी वो लोग खुद सिंचाई के लिए सुविधा उपलब्ध करवा देते थे। तो ऐसे होता था मिस्र की खेती और मिस्र के लोग आर्थिक जीवन इसी प्रकार से बीतता रहा। और साथियों आपको हम बता दें कृषि के साथ साथ पशुपालन का भी बहुत विकास हुआ, अर्थात पशुपालन भी विकसित हुआ। पालतू पशुओं में गाय, बैल, भेड़, बकरी, सुअर, घोड़े, खच्चर, बंदर आदि थे। देख रहे हैं साथियों आज भी ये जानवर क्या होते हैं, पाले जाते हैं। कौन कौन से हैं, गाय, बैल, भेड़, बकरी, सुअर, खच्चर, बंदर आदि। ये सब जानवर, ये सब पालतू जानवर उस समय के मिस्रवासी पालते थे। और बैलों का उपयोग वो लोग किसमें करते थे, हल चलाने में। देख रहे हैं साथियों उस समय हल को उपयोग होता था, हल से खेती को जुताई करते थे। तो सामान ढुलाई में भी किया जाता था इन बैलों का प्रयोग। और घोड़े हैं, घोड़े में आप लोग जानते ही हैं घोड़ों का प्रयोग सामान ढोने के लिए किया जाता है। इसके अलावा मुर्गी पालन, पशु पक्षियों, मधुमक्खियों को शिकार भी किया जाता था। देख रहे हैं मुर्गी पालन, उस समय मुर्गी पालन करते थे अंडे के लिए, मांस के लिए। और इन सबसे इन लोगों का आर्थिक जीवन खाने पीने में बीतता चला जा रहा था। मछलियाँ भी ये लोग पकड़ते थे, पक्षियों का, पशुओं का शिकार भी किया करते थे। और मिस्र के व्यवसायों में शिक्षा क्या है, शिक्षास आक्रमण के बाद, शिक्षास आक्रमण के बाद घोड़े और पारसिक आक्रमण के बाद हुंक की जानकारी हुई। समझ रहे हैं साथियों, इन सब चीज़ों की जानकारी नहीं थी। जैसे ही इनके ऊपर कोई आपत्ति पड़ी, जैसे आपके ऊपर कभी कुछ अचानक से कुछ हुआ और आपको वो चीज़ से निपटने के लिए आपके पास कोई ही साधन नहीं है, तो आप कुछ ना कुछ करने के प्रयास करेंगे और ऐसे में आपको कुछ ना कुछ जानकारी होगी कि हाँ इस तरीके से हम इससे निपट सकते हैं। तो उन्होंने किस तरीके से घोड़े और हुंक का प्रयोग करना सीखा, उनके ऊपर किस तरीके से आक्रमण हुए और फिर क्या हुआ। मिस्र का भौगोलिक दृष्टि से नील की डेल्टाई क्षेत्र में विकसित देश है। मिस्र क्या है, पूरे भौगोलिक क्षेत्र में डेल्टा, डेल्टा जो होता है नदियों के तीन मुहा जहाँ पे होता है, तीनों ओर से समुद्र से घिरा होता है, वो हमारा डेल्टाई क्षेत्र होता है और विकसित देश। अतः वह वहाँ जो होता है प्राचीन काल से खनिज धातुओं की कीमत, पत्थरों की इमारतों की लकड़ियाँ का अभाव रहा है। लेकिन मिस्रवासी अर्थात किंतु मिस्रवासियों ने परिश्रम करके आयात करके अपनी आवश्यकता की पूर्ति मिस्र में वस्त्र और उद्योग भंडार, उद्योग धातुओं, जलपोत उद्योग, वस्त्र की कताई बुनाई कार्य निम्न वर्ग महिलाओं करती थी। देख रहे हैं पूरी व्यवस्था ये लोग कर लेते थे अपनी, जितनी भी इन लोगों की व्यवस्था होती थी। तो साथियों उस समय वहाँ की महिलाएँ जो हैं, आपको हमने पहले वीडियो में बताया था, महिलाओं का स्तर बहुत ही बढ़िया था, महिलाएँ बहुत ही उच्च श्रेणी में रहती थी, महिलाओं का बड़ा ही सम्मान हुआ करता था। और जो निम्न वर्ग की महिलाएँ थीं, अर्थात जो निम्न छोटी जाति की महिलाएँ होती, उनसे मिस्र में छिडन नाम के अत्यंत महीन वस्त्र का निर्माण किया करते थे। अर्थात महिलाएँ भी वहाँ पर बुनाई का कार्य करती थी, बहुत उद्योग में भी काम करती थी। उस समय महिलाओं का भी काम में हाथ रहता था। और आ, क्या करते थे, चाक की जानकारी के पूर्व मृद मृदभांड और उपयोग की आ, मतलब उद्योग विकसित था। चाक की जानकारी के बाद इसमें अभूतपूर्व विकास हुआ और धातु के ऊपर तांबे के बर्तन, अस्त्र शस्त्र और उपकरण बनाए जाते थे। सुनारों द्वारा सोने के आभूषण बनाए जाते थे। मिस्र के व्यापार का मुख्य क्या था, मुख्य साधन बन गया था जलपोत की नावें। जलपोत की नावें बहुत ही इंपॉर्टेंट थी इन लोगों के लिए, उसी से ये लोग व्यापार करते थे और जिससे जलपोत का निर्माण उद्योग काफ़ी विकसित था। मिस्र की चित्रकला में जलपोतों का उद्योग से संबंधित चित्रों को बाजारों में बड़े सुंदर तरीके से अंकित किया गया है। मिस्र के लोग चाकों के द्वारा बहुत ही सुंदर सुंदर अपने उस समय जीवन काल में हो रहे कार्यक्रम, हो रहे घट रही घटनाओं को किस तरीके से वो आज भी क्या है चित्रित हैं। बहुत सारी जगहों पे। तो देखिए, प्रारंभ में उद्योग धंधे व्यक्तिगत रूप से विकसित थे, किंतु बाद में उद्योग की सलाहों में विकास हुआ, जिससे एक साथ अनेक लोग काम करते थे, जिनका हिसाब किताब रखा जाता था। देखिए, उस समय डायरी का प्रचलन था। डायरी अर्थात हम लोग एक कॉपी रखते थे, वो लोग एक कॉपी रखते थे जिसमें वो लोग निरीक्षण के लिए नियुक्त किए जाते थे। निरीक्षण करने के लिए एक निरीक्षक नियुक्त किया जाता था जो सारी जानकारी, सारा रिकॉर्ड रखता था और अपनी कॉपी में नोट करता था। मिस्र में व्यापार वाणिज्य वातावरण का विकास हुआ, जिससे आंतरिक एवं बाह्य व्यापार दोनों विकसित हुआ। यातायात के लिए वो लोग नावों का प्रयोग करते थे, बहु यातायात होता था और आंतरिक व्यापार वस्तु विनिमय पर आधारित था, वस्तुओं का क्रय विक्रय करते थे। और किसी विशेष परिस्थिति में सोने चांदी अंग्रेज जो क्या कहते थे वो लोग प्रयोग करते थे, हम्म, आभूषणों का प्रयोग करते थे, लेन देन में होता था कभी कभी सोने चांदी का प्रयोग। और मिस्री लोगों का व्यापार में क्या था, व्यापार संबंधी विधियों का ज्ञान था। और व्यापार में रसीद आदेश, देख लीजिए साथियों, यही मैंने बताना था, रसीद आदेश। रसीद आदेश का क्या मतलब है, वे लोग लिखित अनुबद्ध दस्तावेज का प्रयोग किया करते थे, रसीद काटते थे, कोई भी चीज़ सामान खरीदते थे, कोई भी वस्तु विनिमय करते थे उसकी रसीद काटते थे। नगद विनिमय द्वारा भुगतान करने पर लिखित अनुबद्ध करना पड़ता था, अर्थात रसीद काटनी पड़ती थी उन लोगों को उस वक्त का समय में। सोचिए साथियों कितना डेवलप हो चुके थे वो लोग, उनकी सोच, उनकी सभ्यता कितनी ही विकसित थी। और लिखित अनुबद्ध करना पड़ता था। स्थानीय बाजारों में पशु का आयात क्या होता था, आयात का व्यापार होता था। मिस्र में विदेशी व्यापार भूमध्य सागरीय प्रदेशों और एशिया के माइनर माइनर रूबिया और भारत से होता था। मिस्र का भूमध्य सागरीय प्रदेशों से बर्तन, एरियो माइनर से सोना चांदी, भारत में सोना साखियों से सोना अर्थात सिनाई के नीलमणि आदि का आयात करता था मिस्र। देख रहे हैं कितने जगहों पे ये व्यापार करते थे। सागरीय पूर्वी प्रदेशों में लकड़ी, टिंडर आयात किया जाता था। मिस्र वस्त्र, भांड और गेहूं का निर्यातक था, अर्थात वो इन्हीं सब चीज़ों से
अपनी यहाँ की आपूर्ति को पूर्ति करता था, अर्थात पूर् वहाँ की वस्तुएँ जो थी उनको लाने में अपनी आयात करके वहाँ से निर्यात करता था और लाता था सामान को। तो देखिए साथियों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहते। इस वीडियो में हम आपको धार्मिक सॉरी आर्थिक जीवन बहुत अच्छे तरीके से बता चुके हैं और आर्थिक जीवन सामाजिक जो है मिस्र का इतना ही है साथियों। इतना अगर आर्थिक जीवन में आप समझ गए हों, मेरा वीडियो अगर आप अच्छे से देखे हों तो आपको समझ में आ गया होगा। अगर थोड़ा तेज़ चले हों तो ठीक है, अगले वीडियो से थोड़ा लेवल में चलेंगे, क्योंकि आपको समझाने का जो तरीका होता है उसके लिए हमको स्लो चलना पड़ता है और इसके वजह से कभी-कभी होता है वीडियो लंबा हो जाता है। इसलिए साथियों थोड़ा जल्दी करते हैं।
वैसे में आपको इतने में बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा साथियों। वीडियो कैसा लगा, हमारी मेहनत आपको कैसी लगी, आप लोग हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। साथियों हम BA 2ndyear वालों के लिए लगातार हर एक विषय पर वीडियो लाते जा रहे हैं, उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा साथियों। और आप लोग सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और इंतज़ार करिए अगले वीडियो के लिए। हम लोग पढ़ाएंगे मिस्र का धार्मिक जीवन और मिस्र के धार्मिक जीवन अर्थात कौन कौन से वो लोग किसको किस देवी देवताओं को मानते थे, कैसे जातियाँ थी उनकी, उस पर बात करेंगे साथियों। तो आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।